Hello children, welcome back to my video. आज हम करने वाले हैं chapter one building with bricks की वर्कशीट। तो चलिए शुरू करते हैं वर्कशीट बिल्डिंग विद ब्रिक्स की। Face and shape of a brick. Which of these is the face of a brick? Tick the correct one. इनमें से कौन सा ब्रिक का फेस है? ब्रिक का फेस एक तो ये है, ठीक है, आपने ये देखा होगा साइड से। फिर एक ये भी ब्रिक का फेस होता है, ये भी ब्रिक का फेस है। ये तीन ब्रिक्स ब्रिक के फेस हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, choose the correct choose the correct drawing of a brick and fill with red colour, ठीक है। अभी इसमें क्या बोल रहा है, करेक्ट ड्राइंग चुनो ब्रिक की और उसमें रेड कलर फिल करो। तो इसमें करेक्ट ड्राइंग जो है ब्रिक की वो है ये वाली, ये वाली देखिए, ये ब्रिक है खड़ी हुई, ये क्योंकि स्क्वायर है बहुत बच्चों को ये भी लगेगा, बट ये स्क्वायर है, ये लेटी हुई ये नहीं हो सकती, ठीक है। तो अब नीचे आते हैं ब्रिक पैटर्न। अब ये ब्रिक पैटर्न के ऊपर क्वेश्चंस हैं। Ram and Shyam, Ram and Shyam, okay, Ram and Shyam discussed about the strength of two different types of bricks wall which is made by a builder, which wall is strong, tick the correct one. अब ये बोल रहा है ये क्वेश्चन कि राम और श्याम ने ये बातचीत की कि ये ब्रिक जो, जो ये बनाता है ना, जो भी ये जो मिस्त्री होता है, बिल्डर जो होता है, जो बनाता है ये चीज़ें, तो उसने दो दीवारें बनाई एक बिल्डर ने, ठीक है, दो दीवारें बनाई। अभी पूछ रहा है कौन सी दीवार स्ट्रॉन्ग है, तो, तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ये वाली दीवार स्ट्रॉन्ग होगी क्योंकि अगर इसमें बीच में से क्रैक आएगा तो ये पूरी एक साथ इधर गिर जाएगी, यहाँ पे आएगा ऐसे, यहाँ पे आ जाएगा, नीचे रह जाएगी, ठीक है। बट अगर हम बात करें इसकी, तो अगर इसमें यहाँ पे क्रैक आता है, मान लो यहाँ पे क्रैक आया, ठीक है, या यहाँ पे क्रैक आया, तो ये स्ट्रॉन्ग रहेगी क्योंकि जो ये वाला हिस्सा है, जो इसका ये वाला हिस्सा है, ये अलग-अलग जगहों पे जुड़ रहा है, ठीक है, तो ये वाली स्ट्रॉन्ग रहेगी, ये वाली स्ट्रॉन्ग रहेगी, ठीक है, ये वाली स्ट्रॉन्ग रहेगी। नीचे आ जाते हैं, Make a beautiful brick pattern in the following shape. हमें एक बहुत सुंदर ब्रिक पैटर्न बनाना है इस शेप को देख के। एक तो रेक्टेंगल शेप, एक सर्कुलर शेप और एक ट्रायंगल शेप। तो ये आप खुद बना सकते हो, कुछ भी शेप बना सकते हो। जैसे कि ये ब्रिक ले लिया आपने, इस ब्रिक के अंदर ये बना दो, ये बना दो, कुछ भी बना सकते हो ऐसे आप। हर तरह, हर शेप की ब्रिक्स होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि स्क्वायर ही हो। बट ब्रिक जिसने भी देखी आज तक ऐसी होती है, उन्हें हम वाइट ब्रिक अलग से बोलते हैं। बट जो नॉर्मल ब्रिक पूछेगा अगर एग्जाम में तो आपको यही लिखना है। अभी वो एडवांस में आएगी आपकी, वो नहीं पढ़ना, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं। According to the figure shown below, draw the shape of the brick in the boxes if we look it from face A, B and C. देखो इसे ड्रॉ करना है। अब इसमें क्या बोल रहा है कि ये ए पार्ट है, ये बी पार्ट है। अब ए पार्ट ऊपर वाला है, ठीक है, तो ऊपर से हमें ये ऐसी दिखेगी कुछ, ठीक है, पतली सी, ये ऊपर वाला फेस हो गया। बी साइड वाला, तो साइड वाला फेस आप थोड़ा चौड़ा बनाएँगे, स्क्वायर जैसा थोड़ा, फिर सामने वाला पतला थोड़ा ऐसे, ठीक है। तो ये आपको बना लेना है खुद से। Sonu went to buy bricks given below the price for 1000 brick in the in the market. The prices were also different for different bricks. इसमें आप पूछ रहा है कि सोनू मार्केट में गया और उसमें अलग-अलग टाइप्स की ब्रिक दी हुई हैं, तो अलग-अलग टाइप्स की ब्रिक दी हुई हैं, तो ये टाइप्स ऑफ ब्रिक है और ये उनके प्राइस हैं। तो अगर हम ओल्ड ब्रिक्स लेते हैं, 1000 ब्रिक अगर हम ओल्ड लेते हैं तो उसका प्राइस है 1000 ब्रिक, ठीक है, ये पर 1000 दिया हुआ है। फिर न्यू ब्रिक फ्रॉम सीतापुर लेते हैं तो 1600 रुपये पर 1000 ब्रिक। न्यू ब्रिक्स अगर हम रायपुर से लेते हैं तो 2200 रुपये पर 1000 ब्रिक्स। अब इसमें पूछ रहा है कि कौन स-, अब ये क्वेश्चंस पढ़ते हैं, ठीक। What amount will he pay if he buy 600 old bricks. अब देखो उसको अगर 600 ओल्ड ब्रिक खरीदनी है तो सिंपल है ये क्वेश्चन, सिंपली यहाँ पे इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। जो एक ओल्ड ब्रिक है, जो 1000 ओल्ड ब्रिक्स हैं वो है 1000 रुपये की, ठीक है, कितने की है, 1000 रुपये की। तो अब अगर हम इसमें डिवाइड करेंगे, ये डिवाइड भी नहीं छोड़े, इतना हार्ड में क्यों जाना, मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा तरीका बता देता हूँ। ये बहुत सिंपल है, 1000 ब्रिक्स हैं और 1000 ही अमाउंट का है, तो इसका हाफ 500 होगा और 500 600 निकालना है तो मतलब एक ब्रिक एक रुपए की है। ओल्ड ब्रिक्स देखिए, एक ओल्ड ब्रिक एक रुपए के बराबर है, ठीक है। देखिए ओल्ड ब्रिक 1000 ब्रिक्स जो हैं वो 1000 की हैं, ठीक है।
तो ये बहुत सिंपल सा है इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, ठीक है। इसका आंसर कितना हो जाएगा? Six hundred answer. अच्छा हाँ, इसमें ना सिक्स हंड्रेड रुपीज़ भी लिखना है, रुपीज़ सिक्स हंड्रेड, ठीक है। हम चाहते हैं Sonu bought four thousand new bricks from Sitapur, how much did he pay? Sonu ने सीतापुर से चार हज़ार खरीदी ब्रिक्स, तो उसे कितना पे करना है? तो अभी यहाँ पे देखते हैं सीतापुर का प्राइस कितना है, सोलह सौ, सोलह सौ, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अगर सोलह, हम क्या करेंगे, सोलह सौ डिवाइडेड ये multiply by four, four zero जो जीरो जीरो सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर का फोर, टू हो गया कैरी, यहाँ फोर वन जो फोर प्लस टू सिक्स, छः हज़ार चार सौ रुपये, छः हज़ार चार सौ रुपये की वो ब्रिक्स होंगी। कितने की होंगी? छः हज़ार चार सौ, छः हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है, छः हज़ार चार सौ रुपये आप लिख देंगे। What is the difference between per thousand cost of new bricks from Raipur and old bricks? Difference बताना है रायपुर से और ओल्ड ब्रिक्स के बीच में कितना है पर थाउजेंड। तो रायपुर में जो है बाईस सौ है और ओल्ड में थाउजेंड है। देखिए सिंपल सा है, हमें यहाँ पे बाईस सौ लिखना है, ठीक है, और यहाँ पे थाउजेंड। डिफरेंस निकालने के लिए हम कर देंगे माइनस, तो ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो, ज़ीरो, टू में से ज़ीरो गया टू, टू में से वन गया वन, तो बारह सौ इसका प्राइस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? बारह सौ, ठीक है, बारह सौ उसका आ जाएगा प्राइस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what find the total cost of one thousand old bricks and new bricks from Raipur each, from Sitapur and Raipur each. Total cost निकालनी है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें रायपुर की कॉस्ट देखनी है। रायपुर की कितनी है? सोलह सौ और इसकी है बाईस सौ, ठीक है। इन दोनों का हम ऐड कर देंगे तो आ जाएगा zero zero eight three, three eight zero zero, ठीक है, three eight zero zero. Next question पे आते हैं। If he bought five hundred new bricks from Sitapur and five hundred new bricks from Raipur, how much did he pay all together? अब अगर वो पाँच सौ ब्रिक सीतापुर से लेगा, यानी सोलह सौ का आधा, सोलह सौ का आधा कितना हुआ बच्चों? सोलह सौ का आधा हो गया आठ हज़ार आठ सौ। सोलह सौ का आधा कितना हुआ? आठ सौ। और बाईस सौ का आधा कितना हुआ? एक हज़ार एक सौ। एक हज़ार एक सौ। कितना हुआ? एक हज़ार एक सौ। ठीक है, एक हज़ार एक सौ। अब इसके लिए इसे कितना पे करना पड़ेगा? तो इनको ऐड कर देंगे। Zero zero nine one. One nine zero zero, इसको उन्नीस सौ रुपये पेमेंट करनी पड़ेगी। ठीक है, thank you, this is all for today, bye, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।